नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अपने अपने घरों में कुशल मंगल होंगे और हमारे इस कार्यक्रम के ज़रिए खूब पढ़ाई भी कर रहे होंगे और मज़े भी। तो बच्चों, आज की वार्तालाप का मुद्दा क्या होगा? क्या आपने सोचा है? नहीं सोचा? अच्छा बताइए, मेरे हाथ में क्या है? क्या क्या नज़र आ रहा है आपको? हम्म सही कहा, कुछ बर्तन और देखिए इनकी आवाज़। और अब क्या आप सोच सकते हैं कि ये दोनों बर्तन अलग आवाज़ क्यों दे रहे हैं? बिल्कुल सही, ये दोनों अलग अलग चीज़ों से बने हैं, इसीलिए इन दोनों की आवाज़ अलग है। तो बच्चों, क्यों ना आज हम इन बर्तनों की बात करें। तो चलिए हम आज बर्तनों के बारे में ही वार्तालाप करते हैं। प्यारे बच्चों, अब यहाँ देखो कितना खूबसूरत चित्र है। क्या आपको समझ में आ रहा है यहाँ क्या बना है? हम्म कुछ कुछ नज़र आ रहा है और कुछ कुछ समझ में नहीं भी आ रहा। तो क्यों ना इसे समझने के लिए इसे ध्यान से देखें। इस चित्र में जिन जगहों में बिंदु लगे हैं, हम उनमें रंग भर देते हैं और फिर हम देखते हैं कि क्या उभर कर आता है। तो आइए मेरे साथ हम इन जगहों में रंग भरते हैं जिन जगहों में बिंदु लगे हैं। इधर से शुरू होते हैं, यहाँ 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 यहाँ, हर जगह जहाँ जहाँ पर बिंदु है अब मैं रंग भरती जा रही हूँ। खूबसूरत रंग देखो बच्चों। अरे वाह, हो गया। कितना खूबसूरत चित्र है। मैंने तो सोचा ही नहीं था इसमें क्या उभर कर आएगा। बच्चों देखो क्या नजर आ रहा है। हाँ, बर्तन। ये तो खूब सारे बर्तन हैं। देखो यहाँ पर कढ़ाई है और यहाँ पर प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर को प्रेशर कुकर क्यों कहते हैं? हाँ, क्योंकि इसके अंदर स्टीम से प्रेशर बनाया जाता है जिससे दाल या सब्जी बन जाती है। अच्छा बच्चों, ये क्या है? देखो, <laughs> झरनी। अरे यहाँ पर मुझे तवा भी नज़र आ रहा है। और ये क्या है? तड़के के लिए पैन, वाह। और ये पलटा।
और यहाँ पर लोटा भी है। अरे वाह बच्चों, यहाँ तो बहुत सारे बर्तन हैं। पहले तो इस चित्र को देखकर ये समझ ही नहीं आ रहा था कि इसमें क्या क्या है। और अब देखिए, बर्तन उभर कर आए। वाह, ये तो खूबसूरत चित्र है। बड़ा मज़ा आया इस चित्र में इस प्रकार रंग भरकर। अच्छा बच्चों, क्या आप इन बर्तनों के अलावा और बर्तनों के नाम बता सकते हैं? हम्म जैसे तुमने चित्र में खाना पकाने के कई बर्तन ढूंढ लिए होंगे, है ना? तो क्या तुम्हारे घर में इनके अलावा कुछ अन्य बर्तनों का भी इस्तेमाल होता है? कौन से हैं वो? नाम बताएँगे? हम्म बोतल, ये तो बड़ा सही जवाब है। और सोचो। हाँ, कटोरा, बिल्कुल सही। और कुछ? प्याला, अरे वाह, आपने तो सही बताया। और बताइए। चम्मच, हाँ हाँ, ये तो हम सबके घर में होता है। कांटा, हाँ बिल्कुल सही। मर्तबान, अरे वाह, ये भी सही बताया आपने। कद्दूकस, क्या बात है। चाकू, हाँ अगर चाकू ही नहीं होगा तो हम सब्जियां कैसे काटेंगे? चकला, हम्म और चकले के साथ क्या होना चाहिए? बेलन, बिल्कुल सही। अरे वाह बच्चों, आपने तो खूब नाम बता दिए। अच्छा बच्चों, ये बताओ बर्तन किन किन चीज़ों के बने होते हैं? सोचो। हम्म बिल्कुल सही कहा, स्टील के बर्तन। लगभग सभी घरों में आज स्टील के बर्तन मौजूद हैं। और भी किसी चीज़ से बना होता है बर्तन? बताइए। हाँ, लोहे का बर्तन, बिल्कुल सही। तांबा, हाँ बच्चों, तांबे में पानी पीना तो बहुत ही उपयुक्त माना जाता है हमारे शरीर के लिए। बिल्कुल सही बताया आपने, तांबे के बर्तन भी होते हैं। हम्म ग्लास या कांच, बिल्कुल सही, कांच के बर्तन भी बहुत ही पसंद होते हैं लोगों को, लेकिन ध्यान से काम करना होता है। अगर गिर जाए तो कांच चुभ सकता है, इसलिए बच्चे कांच के बर्तनों से नहीं खेल सकते, है ना? अच्छा और बताइए। कांसा, बिल्कुल सही। मिट्टी, हाँ बच्चों, मिट्टी के बर्तन तो सदियों से चले आ रहे हैं। हमारे बड़े बूढ़ों के पास थे और फिर हमारे माता पिता के पास और अब हमारे पास और फिर आपके पास भी। मिट्टी के बर्तन तो कभी विलुप्त नहीं हो सकते, इनका अपना ही मज़ा होता है। आप जानते हैं बच्चों, मिट्टी के घड़े में अगर हम पानी भर दें तो वह ठंडा ही रहता है, गर्म ही नहीं होता।
इसीलिए तो आपने देखा होगा सड़क के किनारे मिट्टी के घड़ों में पानी भरकर रख दिया जाता है ताकि गर्मी के दिनों में मुसाफिरों को, राहगीरों को पानी आराम से मिल सके। अच्छा बच्चों, ये बताओ, अपने बुज़ुर्गों से आप पता कर सकते हैं कि पहले किस तरह के बर्तन ज़्यादा काम में आते थे? वे किस चीज़ के बने होते थे? हम्म, बिल्कुल सही। पहले के बर्तन आज की तुलना में ज़्यादा बड़े और भारी होते थे। उन पर खूबसूरत नक्काशी बनी होती थी। ज़्यादातर बर्तन कांसे और तांबे के बने होते थे बच्चों। अच्छा बच्चों, ये बताओ, हम खाने की हर चीज़ को पकाकर तो नहीं खाते, है ना? तो पता करो कि हम किन चीज़ों को कच्चा खाते हैं और किन चीज़ों को पकाकर। किन चीज़ों को कच्चा या पकाकर दोनों तरह से खाया जाता है। तो अब ध्यान से दी गई तालिका में भरते हैं। देखिए पहले क्या लिखा है यहाँ पर, क्या पूछ रहे हैं? कच्ची खाए जाने वाली चीज़ें। फिर पूछ रहे हैं पकाकर खाए जाने वाली चीज़ें, और उसके आगे हमें बताना है कच्ची और पकाकर खाई जाने वाली चीज़ें, यानी जिन्हें दोनों तरह से खा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम कच्ची खाई जाने वाली चीज़ों के अंदर भरते हैं। आ, सबसे पहले आप बताइए, खीरा, बिल्कुल सही, और मूली, वाह, ठीक है, और बताइए, चुकंदर, अरे वाह, ककड़ी, बिल्कुल सही। अच्छा बच्चों, अब दूसरी तरफ आ जाइए। यहाँ देखिए पकाकर खाए जाने वाली चीज़ें, इनमें क्या भरेंगे आप? दाल, बिल्कुल सही। चावल, हम्म, सही कहा। रोटी, हाँ, रोटी भी पकाई जाती है। बैंगन, हाँ, बैंगन तो हम कच्चा नहीं खाते हैं ना, तो बैंगन भी पकाकर खाए जाते हैं। और बच्चों इधर आइए, यहाँ देखिए क्या लिखना है, कच्ची और पकाकर खाई जाने वाली चीज़ें। तो सोचिए ऐसी चीज़ें जो आप कच्ची भी खा सकते हैं और पकाकर भी खा सकते हैं। टमाटर, बिल्कुल सही। गाजर, हम्म, सही कहा। चना, हम्म, सही। बंद गोभी, हाँ, ये भी सही है बच्चों। और इस प्रकार आप इस तालिका को कितनी भी लंबी कर सकते हैं, है ना? तो चलिए आप अपनी मर्जी से इस तालिका में और भी सब्जियां भर सकते हैं। बच्चों अब यह बताओ, अब तुम रसोई में जाकर किसी एक चीज़ को पकते हुए देखो, उसे पकाने के लिए क्या-क्या किया गया, क्रम में लिखो। हम्म, देखो यहाँ पर बनाए जा रहे हैं चावल। आओ मैं बताती हूँ कैसे बनते हैं चावल।
एक कटोरी चावल ले लीजिए। चावल को पानी से धो लीजिए। अब लगभग दो गिलास पानी एक बड़े बर्तन में ले लीजिए। चावल को इस बर्तन में डालिए। स्टोव पर उबलने दीजिए। जैसे ही चावल उबलने लगे, गैस को सिम कर दीजिए और चावलों को पकने दीजिए जब तक पानी ना सूख जाए। अरे वाह, देखिए कितने लजीज चावल बनकर तैयार हैं। वाह बच्चों, हम सबने मिलकर आज चावल बना लिए हैं। तो अब हम सब मिलकर इन्हें खाएँगे। खाने से पहले हम कुछ और बातें कर लें। तो दिए गए पकाने के तरीके के सामने दो चीज़ों के नाम लिखो जो उस तरीके से पकाई जाती हैं। खाली जगह में कुछ अन्य तरीके भी जोड़ो और उनके उदाहरण भी लिखो। देखो बच्चों, यहाँ पकाने का तरीका लिखा है और यहाँ चीज़ों के नाम। तो पकाने का तरीका सबसे पहले भून कर। तो आप सोचिए किन चीज़ों को आप भून कर खाते हैं? भुट्टा। अरे वाह, आपने तो बिल्कुल ठीक बताया। शकरकंदी। हम्म, बिल्कुल सही बच्चों, ये भी ठीक बताया। अच्छा, अब ये बताइए उबाल कर, उबाल कर किन चीज़ों को खाया जाता है? हाँ, आलू। शाबाश। और अभी हमने क्या उबाला था? चावल, बिल्कुल सही। अच्छा, अब ये तरीका देखो, तलकर। तलकर किन चीज़ों को खाते हैं? हम्म, बिल्कुल सही, पूरी तली जाती है। और पकौड़े। अरे वाह, आप तो बड़े होशियार हैं बच्चों। अच्छा, अब देखते हैं क्या आप ये जानते हैं कि किन चीज़ों को हम सेक कर खाते हैं? अरे वाह, आपने तो झटपट बता दिया, चपाती और केक, बिल्कुल सही। अच्छा बच्चों, ये बताओ भाप देकर हम किन चीज़ों को पकाते हैं? इडली। अरे वाह, आप तो सब जानते हैं। एक और बताइए नाम ऐसा। ढोकला, बिल्कुल सही। वाह, आपने तो पूरी तालिका भर दी। शाबाश प्यारे बच्चों। अच्छा बच्चों, ये बताओ कि तुम्हारे घर पर भोजन को पकाने के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल होता है? मेरे घर पर तो गैस स्टोव का इस्तेमाल होता है, तो मैं यहाँ पर गैस स्टोव का चित्र बनाती हूँ। देखो ज़रा ध्यान से।
हम्म अब यहाँ पर स्टोव, इसके जहाँ पर हम आँच हम जलाते हैं। हम्म और यहाँ पर देखिए, ये बन गया मेरा तो गैस स्टोव। मैंने तो बना लिया। अगर आपके घर में भी गैस स्टोव है तो आप भी इसी प्रकार गैस स्टोव बना दीजिए। और अगर किसी और तरह से आप खाना पकाते हैं, जैसे चूल्हे पर या किसी और तरीके से, तो वो यहाँ पर बताएँगे। अच्छा बच्चों, नीचे दिए गए चित्रों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। <laughs> यहाँ देखिए, ये क्या है? हाँ, लकड़ी का चूल्हा। अच्छा बच्चों, इनको जलाने के लिए क्या इस्तेमाल होता है? बताइए। बिल्कुल सही, लकड़ी। अच्छा बच्चों, यहाँ देखिए, ये क्या है? अंगीठी, बिल्कुल सही। अब यह बताइए कि अंगीठी को जलाने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? कोयला, बिल्कुल सही बच्चों। अच्छा, अब यहाँ ध्यान दीजिए, ये है गैस स्टोव, है ना? आपने पहचान लिया। तो बताइए, गैस स्टोव से ऐसी क्या चीज़ निकलती है जिसको हम जलाते हैं और खाना पक जाता है? हाँ, बिल्कुल सही, गैस। गैस स्टोव में गैस का इस्तेमाल होता है। तो बच्चों, यह बताइए कि यह क्या है? सोलर कुकर, बिल्कुल सही। अच्छा बताओ, इसमें हम किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं? हाँ बच्चों, धूप। धूप के इस्तेमाल से सोलर कुकर में रखा खाना पक जाता है। अच्छा, यहाँ देखिए, ये क्या है? हम्म, स्टोव। और याद है आपको, आपने देखा है कभी दादी माँ को या माता जी को इसमें खाना पकाते? क्या डालते हैं वो स्टोव के अंदर? हाँ, मिट्टी का तेल। अरे वाह, आप तो आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ सीख चुके हैं, है ना बच्चों? अच्छा, फिर ये बताओ, अब है आपका टेस्ट, क्या आप जानते हैं ये क्या है? हम्म, नहीं मालूम ना। <laughs> अब मैं बताती हूँ, इसे हीटर कहते हैं। सर्दियों में आपने देखा होगा कि इसे कमरे में रखा जाता है ताकि कमरा गर्म हो जाए, और इसका इस्तेमाल भी खाना पकाने में किया जाता है। देखिए, अगर हम इस पर बर्तन रख दें तो इससे निकली गर्मी से खाना पक जाता है। तो बचाओ, अब आपको यहाँ पर एक तार नजर आ रही है, है ना? अब सोचिए कि इसको चलाने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता होगा।
बिल्कुल सही, बिजली। शाबाश बच्चों, बिजली के इस्तेमाल से हीटर पर भी खाना पकाया जा सकता है। तो बच्चों, कैसा रहा आज का कार्यक्रम? क्या क्या सीखा आपने? हाँ, आपने बर्तनों के बारे में कितना कुछ सीखा है ना बच्चों? देखिए, हम हर रोज़ ये बर्तन इस्तेमाल करते हैं और हमने कभी सोचा ही नहीं कि ये बर्तन किस प्रकार बनते हैं और किस किस काम आते हैं, है ना बच्चों? हमने कभी इतना ध्यान ही नहीं दिया। हमारे सामने होती हैं ये चीज़ें और हम इनके बारे में बात नहीं करते। और आज के इस वार्तालाप से हमने कितनी नई चीज़ें सीखी। भाई वाह, मुझे तो आनंद आ गया। आशा करती हूँ आप सबको भी आनंद आया होगा। तो अब अगले कार्यक्रम के लिए तैयार हो जाइए। अगली बार फिर कुछ नई जानकारी के साथ नए मनोरंजक सफ़र में मैं आपके साथ होंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।